लंग फिश अब सोचने वाली बात है कि इस मचली को आखिर लंग फिश नाम से ही क्यों पुकारा जाता है तो उसका कारण यह है कि इस मचली को लंग्स की कारण ही इसे अमरता का ऐसा वरदान प्राप्त है क्योंकि यह मचली अपने लंग्स की मदद से ही सिर्फ पानी में ही नहीं बलकि पानी की बाहर भी जिंदा रह सकती है गर्मियों का मौसम आते ही जब नदियां और तलाबों का पानी सूखने लगता है तो यह मचली खास तरह की survival skills दिखाने लगती है यह खुद को जमीन के अंदर ले जाकर अपने शरीर में एक रसायन को निकालती है जो इसके शरीर के इर्दगिर्द जम कर सूख जाते हैं बस उसके बाद यह मचली तब तक के लिए गहरी नीन में चली जाती है जब तक कि उस इलाके में फिर से दुबारा बारिश नहीं होती आपको यह जानकर हैरानी होगी कि यह मचली कई सालों तक बिना खाये इसी हाल में जिन्दा रह सकती है और जब भी अगले साल बारिश का मौसम आते ही उस जगह पर पानी बरसता है तो यह लंग फिश अपनी इस नीन से जाक कर दुबारा जिन्दा हो जाती है अब आखिर यह मचली यह सब कैसे कर पाती है यह तो कोई नहीं जानता पर हाँ अगर आपको कभी किसी बिल में ऐसी मचली दिखाई दे तो उसे बचानी के लिए वहाँ से निकालने की कोशिश मत करना वो उस जगह पर एकदम सेफ है बस उसे इंतिजार है